Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए हमारा जो चैप्टर चल रहा है लोक संगीत, ठीक है, जिसमें हमने लास्ट वीडियो में घरानों की बात की थी, तो वो आपने चैप्टर पढ़ लिया होगा, दो तीन बार आप उसको पढ़ेंगे वो आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। तो चलिए उसके बाद हम पढ़ेंगे लोकगीत का वर्गीकरण, यानी कि लोकगीत जो हैं जिनको हम कितने भागों में बांट सकते हैं। तो मैंने आपको बताया कि लोक संगीत है, लोकगीत है, तो इसको हम तीन भागों में बांट सकते हैं। एक तो वे लोक संगीत जो कि जन सामान्य के गीत हैं, जो विभिन्न अवसरों, अवसरों पर गाए जाते हैं। कोई त्योहार हो गया, पर्व हो गया, कोई जो संस्कार होते हैं, ठीक है, उन अवसरों पर जो गाए जाते हैं वो जन साधारण के गीत कहलाते हैं। और अक्सर हम देखते हैं कि जो स्त्रियां हैं वही उन गीतों को गाती हुई मिलेंगी, ठीक है। जैसे किसी का जन्म हो रहा है, विवाह हो रहा है, तो उससे संबंधित गीत जो हैं सबसे ज्यादा जो है वो गाए जाते हैं। शादी ब्याह में हम देखते हैं कि सगाई के गीत अलग होते हैं, बरना बरनी के गीत अलग होते हैं, उसके बाद हल्दी के और घोड़ चढ़ाई के, ऐसे जो हैं जनसाधारण के गीत होते हैं। दूसरे जो गीत होते हैं वो होते हैं जो मैंने आपको बताया था कि राजा महाराजा हैं, जागीरदार हैं, तो उनकी प्रशंसा में गाए गए गीत, जिनको व्यावसायिक जो है रूप उनको अब दिया गया है, उनसे जो लोग जो हैं वो गाना गाकर पैसे कमाते हैं। तीसरे तरीके के गीत जो कि वहां के क्षेत्रीय प्रभाव से प्रभावित होते हैं, उस क्षेत्र विशेष में ही गाए जाते हैं वो गीत। सबसे पहले देखिए जच्चा, या जिसे हम होलर भी कहते हैं। अब देखिए जच्चा कौन होती है? जिसने अभी-अभी किसी नवजात शिशु को जन्म दिया है। तो पुत्र जन्म के अवसर पर गाए जाने वाले गीत जच्चा गीत कहलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पुत्र ही नहीं, पुत्री के जन्म पर भी गाए जाते हैं। लेकिन जैसे कि आप लोगों ने सुना है कि हमारे देश में, राजस्थान में भी यहाँ पर पुत्र और पुत्री इन दोनों में ही फर्क किया जाता है। इसलिए मैंने यहाँ पर ये शब्द लिखा है कि पुत्र जन्म के अवसर पर गाए जाने वाले गीत जच्चा कहलाते हैं। कई लोग जो हैं वो लड़कियों का जन्म होता है तो उस वक्त जो है कोई भी प्रोग्राम नहीं करते हैं, किसी भी तरीके के गीत नहीं गाए जाते हैं। उन्हें तो ऐसा लगता है जैसे कि हमारे घर में बहुत ही बुरा काम हो गया हो, लेकिन ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। बच्चा तो बच्चा होता है, चाहे वो पुत्र हो या पुत्री हो। तो हमें याद क्या रखना है कि पुत्र के जन्म के अवसर पर जो गीत गाए जाते हैं उन्हें जच्चा गीत या होलर कहते हैं।
अगला देखिए, मोहरा, माहिरा या भात। भात से आप परिचित हैं, जिसे मैंने आपको पढ़ाया था कि भात जो है मांगने के लिए ससुराल पक्ष से लड़के की माँ अपने पीहर जाती है भात का न्योता देने। उसके बाद वो सभी जो भतैया के रूप में भात लेकर यहाँ पर आते हैं। ठीक है तो उस वक्त जो गीत गाए जाते हैं उन्हें मोहरा, माहिरा या भात कहा जाता है। उसके बाद देखें बन्ना बन्नी गीत। तो नाम से ही पता लग रहा है और आप लोगों को पता चल गया है कि ये शादी के अवसर पर गाए जाने वाले गीत होते हैं बन्ना बन्नी। बन्ना यानी वो दूल्हा होता है और बन्नी होती है दुल्हन। तो जहाँ पर दुल्हन होती है वहाँ बन्नी गीत ज़्यादा गाएँगे, जहाँ पर दूल्हा होता है वहाँ पर बन्ना गीत गाए जाते हैं। यदि आप YouTube चैनल खोलकर देखोगे तो आपको वहाँ ये सभी तरह के जो भी हम गीत आज देखने वाले हैं, जिनको जो भी नामों से पुकारा जाता है, सब आपको मिल जाएँगे, ठीक है? आप सुन भी सकते हो। गीतों से तो देखिए मुझे भी बहुत लगाव है, मुझे जो है बहुत पसंद होते हैं। अब बन्ना बन्नी गीत जो कि अभी लेटेस्ट चला भी हुआ है, थोड़ा सा मैं आपको उसकी दो लाइनें जो है वो सुनाऊँगी। एक गाना है कि बनी थारो चाँद सरी सो मुखड़ो, कोई नज़र नहीं लग जाए, थोड़ा हलवे हलवे चालो, कोई मोच नहीं पड़ जाए। ठीक है, तो आपने सुना भी होगा, लड़कियों ने तो सुना ही होगा, क्योंकि शादी में सबसे ज़्यादा चाव रहता है लड़कियों को नाचने का। तो आप लोग भी YouTube पर सर्च करके ये गाने जो है वो सुनिएगा। सुनने से ही आपको पता लग जाएगा कि ये जो है किस अवसर पर गाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए पावड़ा। पावड़ा जो है वो किसे कहते हैं? जो दामाद होता है उसको पावड़ा कहा जाता है। ये कहते हैं कि यदि दामाद आया है और फिर हम आसपास के लोगों को बोलते हैं कि आज तो हमारे घर में पावड़ा आया है, तो इसीलिए आज मैं कोई भी काम नहीं करूँगी, बस दामाद की खातिरदारी ही हमें करनी है। ठीक है, तो नए दामाद के ससुराल में आने पर जो गीत गाए जाते हैं उन्हें पावड़ा कहा जाता है। तो देखिए ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर तो मैंने लिख दिया है कि नए दामाद के ससुराल में आने पर। अब कई जगह पर क्या होता है, वहाँ पर जो दामाद है वो पचास साल का हो जाता है, साठ साल का भी हो जाता है, वो अपनी ससुराल में जाता है, तब भी गीत जो है वो गाए जाते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान में रखें। और यहाँ देखिए पावना कौन है, दामाद है, तो याद आ जाएगा आपको कि दामाद के ससुराल में आने पर ये गीत गाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए सीठड़े।
सीठड़े यानी भोजन कराते समय बारातियों को मीठी मीठी गालियाँ देते हुए जो गीत गाए जाते हैं, उन्हें सीठड़े कहा जाता है। ठीक है, ध्यान में रखना है, सीठड़े किसे कहा जाता है कि जब बाराती जो हैं वो आ जाते हैं और खाना खा रहे होते हैं तो घर की जो लेडीज़ होती हैं उनके द्वारा जो है मीठी मीठी गालियाँ जो है वो दी जाती हैं। तो बारातियों को उनका बुरा भी नहीं लगता है, क्योंकि उन्हें पता है कि इस अवसर पर घर की औरतें जो हैं वह इस तरीके की गालियाँ जो हैं गा रही हैं। ठीक है, क्योंकि कहते भी हैं कि नजर नहीं लगती है, इस वजह से वो लोग ऐसी गालियाँ गाते हैं। नेक्स्ट देखिए, अब ये तो गाने जो है वो मुझे नहीं पता है कि वो कैसे गाने जो है वो गाते हैं। गाँव में अक्सर जो है वो हमने सुना है, क्योंकि गाँव की शादियाँ जो हैं वो हमने अटेंड की हैं। उसके बाद देखिए घोड़ी गीत। घोड़ी गीत कौन से होते हैं? जब दूल्हा शादी करने जा रहा होता है और बारात की हो रही होती है निकासी, ठीक है, और उस समय जो गीत गाए जाते हैं महिलाओं के द्वारा तो उन्हें घोड़ी गीत कहा जाता है। बिल्कुल सिंपल सी बात है। जला व जलाल, वधू पक्ष की महिलाएँ जब वर की बारात का डेरा देखने के लिए जाती हैं, कौन? जो दुल्हन होती है उनके यहाँ से जो महिलाएँ वर की बारात का डेरा देखने के लिए जाती हैं तो उस वक्त जो गीत गाए जाते हैं उन्हें जला व जलाल कहा जाता है। नेक्स्ट गीत है कुकड़लू। कुकड़लू गीत जो है कब गाए जाते हैं? जब दूल्हा तोरण पर पहुँचता है, ठीक है, मुख्य द्वार पर पहुँचता है। जब शादी हो रही होती है, दूल्हे की निकासी हो जाती है, अपने यहाँ से दुल्हन के यहाँ पर पहुँचता है। जैसे ही मुख्य द्वार पर पहुँचता है तो दुल्हन के घर के दरवाजे पर लकड़ी का तोरण लगाया जाता है, जिस पर जो राक्षस का प्रतीक जो है वो होता है, यानी एक तोता जो है वह भी बनाया जाता है और उसके इधर उधर जो बगल में जो है दोनों तरफ़ छोटे तोते होते हैं और दूल्हा जो है शादी के समय तलवार से उस लकड़ी पर जो बना राक्षस रूपी तोता होता है उसको मारता है, ठीक है, हल्का सा टच करता है, जिससे कि ये रस्म जो है वो पूरी हो जाती है और उसके बाद वह एंट्री करता है। नेक्स्ट देखिए चिरमी। चिरमी के पौधे को संबोधित करते हुए वधू द्वारा अपने भाई और पिता की प्रतीक्षा की मनोदशा का चित्रण है। तो चिरमी गीत जो है वह चिरमी पौधे से संबंधित है, जहाँ पर इस गीत में, इस गाने में ये दिखाया गया है कि एक जो नई नवेली वधू है, दुल्हन जो है, जिसको अपने भाई का इंतज़ार है कि वह उसे लेने आएगा, पिता का इंतज़ार है कि वह उसे लेने आएगा, तो उनकी प्रतीक्षा किस तरह के से वो कह रही है चिरमी के पौधे से।
तो यह मनोदशा का चित्रण जो है इस गीत में होता है, ठीक है। अब जिसकी नई नई शादी होती है तो उसका ससुराल में मन नहीं लगता है, तो उसको किसकी याद आती है? उसको अपने घर की याद आती है। तो घर से जो है वह कौन लेने आएगा? भाई आएगा या उसका पिता आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर चिरमी जो है गीत इससे संबंधित है, चिरमी के पौधे से। नेक्स्ट देखिए बधवा गीत या जिसको हम बधावा गीत भी कहते हैं। तो आप लोगों ने सुना होगा कि जब शादी ब्याह होता है तो वहां पर ये गीत जो है वो हमेशा गाया ही जाता है। कौन सा गीत? जैसे आपने सुना होगा कि चिड़िया चटाचट बोले, बधावा मेरे अंगना में डोले, ये गीत आप लोगों ने सुना भी होगा। तो कोई भी जो शुभ कार्य संपन्न होने पर जो गाए जाते हैं वो बधावा गीत कहलाते हैं। नेक्स्ट देखिए सुपड़ा। सुपड़ा गीत कौन से हैं? विरहणी नायिका के स्वप्न से जुड़ा हुआ गीत सुपड़ा गीत कहलाता है। तो ये जो गीत होता है तो ये गीत याद से संबंधित होता है, जिसे वो विरहणी जो है, नायिका जो है, वह अपने स्वप्न में गा रही है, ठीक है। जब उसे अपने प्रियतम की याद आने लगती है तो ये गीत गाया जाता है। तो एक तरीके का विरह गीत है ये। तो आपने सुना होगा कि सूती थी रंग महल में, सूता में आयो रे जलाल, और सुपना में मारा भंवर न मिलायो जी, है ना, ऐसा आपने गाना सुना भी होगा। तो याद तो हमें क्या रखना है कि जो सुपड़ा गीत है वह स्वप्न से जुड़ा हुआ गीत है, जिसे कि एक विरहणी गा रही है। नेक्स्ट देखिए कागा। कागा किसे कहते हैं? कौए को कहते हैं। तो कागा गीत जो है वह किससे संबंधित है? ये विरहणी नायिका कौए को संबोधित करके अपने प्रियतम के आने का शगुन मानती है, ठीक है। तो यहाँ पर एक जो विरहणी नायिका जो है, जो कि विरह में है, तो वह कौए को संबंधित संबोधित करके अपने प्रियतम के आने का शगुन मानती है, ठीक है। तो अब आप कहोगे कि मैम इसका भी गाना सुनाओ, ठीक है। तो एक एक जो गाने हैं सभी के मैं सुनाने लगी तो वीडियो जो है वो काफी बड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए मोरिया। मोरिया गीत जो है यह लोकगीत उस युवती की मनोदशा का चित्रण है जिसका संबंध तय हो चुका है परंतु विवाह में देरी है। अब आप समझ गए होंगे मोरिया गीत कौन से होते हैं। तो जिसमें एंगेजमेंट हो चुकी है और अभी शादी नहीं हुई है, तो उसके बाद जो लड़का और लड़की जो हैं वो आपस में बातें भी करना प्रारंभ कर देते हैं। तो उस युवती की मनोदशा को बताया जा रहा है कि जिसका संबंध तय हो गया है, अभी विवाह में देरी है, ठीक है। तो उसकी मनोदशा कैसी है, तो इस गीत के माध्यम से जो है वो है बताया जाता है। सुमवटिया।
परदेश गए पति को संदेश भेजना, तो ये गीत जो है सुमवटिया कहलाते हैं। तो एक पत्नी जो है उसका पति जो है वह परदेश में चला गया है और उसके कई कारण हो सकते हैं। हो सकता है कि वह जो है व्यवसाय करने या रोजगार की तलाश में गया हुआ है, तो काफी टाइम से वो नहीं आया है, तो उस पति को संदेश भेजना, इस तरीके के गीत सुमवटिया गीत कहलाते हैं। झोरावा, झोरावा गीत जो है जैसलमेर की तरफ पति के विदेश जाने पर वियोग में गाया जाने वाला गीत। तो यहाँ सुमवटिया और झोरावा ये दोनों ही जो है गीत पति को संदेश जो है वो दे रहे हैं। झोरावा जो है वो केवल जैसलमेर की तरफ जो है गाया जाने वाला गीत है, जिसमें पत्नी अपना जो है वियोग जो है वह गाने के माध्यम से बता रही है कि पति जो है वो विदेश में चला गया है और अब उसे उसकी याद सता रही है। नेक्स्ट देखिए केसरिया बालम, ये गीत जो है वो बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। आपको याद होगा, आपने सुना भी होगा कि केसरिया बालम पधारो नी मारे देश, ये गीत जो है वो बहुत प्रचलित है। ये एक विरह गीत है, ठीक है, और मांड शैली में गाया जाता है। और जो अल्लाह जुलाई बाई जो हैं इन्होंने सबसे ज्यादा जो है इसको गाया है, ठीक है। यदि आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर केसरिया बालम पधारो नी मारे देश गीत, तो वहां आपको ये मिल जाएगा। पति की प्रतीक्षा कर रही नारी की व्यथा, तो ये भी एक विरह गीत है। नेक्स्ट देखिए ओलियो गीत। ओलियो गीत जो कि लड़की की विदाई जो है उस पर गाया जाता है, ठीक है, किसी की याद में भी गाया जाता है और लड़की की जब विदाई होती है तो उस वक्त भी जो गीत गाए जाते हैं उन्हें ओलियो गीत कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए इंडोड़ी। देखिए जो भी गीत हम पढ़ रहे हैं और जो भी आपको अटपटे नाम लग रहे हैं उनको जरूर यूट्यूब पर आप लोग सर्च करके सुनिएगा। इंडोड़ी गीत जो है वो मारवाड़ में प्रचलित है। महिलाएं पानी भरने जाते समय सामूहिक रूप से जो गीत गाती हैं उन्हें इंडोड़ी गीत कहा जाता है। तो इंडोड़ी जो है वह क्या होता है, जो गांव में जब सर के ऊपर जो है वो मटकी रखती हैं तो मटकी और सर के बीच में एक कपड़े का आपने देखा होगा ऐसा गोल गोल बनाकर वो रखती हैं, उसको इंडोड़ी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखें हिचकी गीत। तो हिचकी गीत जो है जो कि मेवात का प्रसिद्ध है और अलवर क्षेत्र में तो बहुत प्रसिद्ध है हिचकी गीत। हिचकी वही है जो कि किसी की याद में आती है, ठीक है। और ये एक जब याद में आती है तो एक विरह गीत ही हुआ।
तो माना जाता है कि अगर कोई याद करता है तो हिचकी आती है। तो एक गाना भी है कि मारा पिया जी बुलाने माने आई हिचकी, है ना, ऐसा गाना भी है। नेक्स्ट देखिए पणिहारी गीत। तो जैसे हमने इंडोली गीत देखा कि सर पर मटका रखकर पानी भरने के लिए जाती हुई जो महिलाएं हैं वो जो गीत गाती हैं उन्हें इंडोली गीत कहते हैं। उसी तरीके से पानी भरने के लिए जो स्त्रियां जा रही होती हैं उन्हें पणिहारिन कहा जाता है, ठीक है। कामण गीत, वर को जादू टोनों से बचाने के लिए कामण गीत गाए जाते हैं, ठीक है। ध्यान रखना है, कामण गीत जो है वो क्या होते हैं, वर को जादू टोनों से बचाने के लिए जो गीत गाते हैं उन्हें कामण गीत कहा जाता है। फिर देखिए कुरंजा, जिस तरीके से हमने देखा था कि चिरमी के पौधे को संबोधित करते हुए एक जो वधू है वह अपने भाई और पिता की प्रतीक्षा की मनोदशा का चित्रण करती है चिरमी गीत में। उसी तरीके से कुरंजा गीत जो है वह इस पक्षी के माध्यम से जो विरहिणी है वह अपने प्रियतम को संदेश भेज रही है, ऐसा इस गीत में होता है, ठीक है। कुरंजा जो है एक पक्षी है, तो इस पक्षी को माध्यम बनाकर जो विरहिणी है वह अपने प्रियतम को संदेश भेज रही है। और चिरमी गीत में क्या था, वहां पर वधू अपने भाई और पिता की प्रतीक्षा की जो मनोदशा है वह दिखाई गई थी चिरमी गीत में। नेक्स्ट देखिए 23 नंबर पर जो गीत है वह है काजलियो गीत, ठीक है। काजलियो गीत जो कि बहुत फेमस गीत है और अभी भी ये गाना जो है वो हम देखते हैं शादी ब्याह में चलता ही है। तो गाना जो है वो किस तरीके से है कि थाने काजलियो बना ल्यूं, मारे नैना मेरा माल्यूं, राज पलका में बंद कर राखूली, ठीक है। ऐसा जो गाना है आप लोग सुनिएगा। विवाह पर निकासी के समय भौजाई वर की आंखों में काजल लगाती है, तो उस अवसर पर जो गीत गाया जाता है उसे काजलियो गीत कहा जाता है। काजलियो गीत काजल से संबंधित है, ठीक है। और विवाह के अवसर पर गाया जाता है। और हम देखते हैं कि विवाह के अवसर पर निकासी के समय जो भाभी होती है वह अपने देवर की आंखों में काजल लगाती है और उसके लिए जो भाभी को कुछ ना कुछ जो है उपहार भी मिलता है। तो जब उस वक्त पर जो गाना गाए जाते हैं उन्हें काजलियो गीत कहा जाता है। नेक्स्ट गीत है पपेयो।
तो इस लोकगीत के माध्यम से प्रेमिका प्रेमी को उपवन में आकर मिलने की प्रार्थना करती है। तो पपैयो जो गीत है वह किससे संबंधित है? ये प्रेमी प्रेमिका से संबंधित है और बगीचे में मिलने की प्रार्थना कर रही है यहाँ पर प्रेमिका इस गीत के माध्यम से। नेक्स्ट देखियो कांगसियो। कांगसियो यानी कि कंघा, जो हम बालों में कंघी करते हैं उससे संबंधित है कांगसियो। तो इसमें क्या होता है कि इस गीत में जो नायिका है वो कर रही है मेकअप, ठीक है। तो मेकअप करते समय, कंघी करते समय अपने पति की याद में जो गीत गाती है तो उसे कांगसियो गीत कहा जाता है, ठीक है। तो जो गीत है इसका भी कि मारा छैल भंवर रो कांगसियो पणिहारा ले गई रे, है ना। नेक्स्ट देखें लावणी। लावणी जो है प्रियतम द्वारा अपनी प्रेमिका को बुलाने के अवसर पर जो गीत गाया जाता है उसे लावणी कहा जाता है। तो देखिए जो लावणी गीत हो गया, पपैयो गीत हो गया, तो इन गीतों में यही पता चलता है कि एक जो प्रेमिका है वह अपने प्रेमी को बुला रही है। नेक्स्ट देखें हीड़ो या हिडोलिया। राजस्थानी महिलाओं द्वारा सावन के माह में झूला झूलते हुए ये गीत गाया जाता है, ठीक है। कौन सा? हीड़ो या हिडोलिया। नेक्स्ट देखिए जीरो। तो ये जो गीत है जीरो गीत, तो ये किससे संबंधित है? ये ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित है। इसमें जो गांव की जो वधू है वह अपने पति को जीरा नहीं बोने का अनुरोध करती है। इस गीत में ये हमें सुनने को मिलता है, क्योंकि जीरे की जो खेती है उसके लिए बहुत लंबा टाइम चाहिए होता है, ठीक है। तो वधू से जो है वह पति जो है काफी टाइम तक अब अलग रहेगा, तो इसी वजह से जो वधू है वो अपने पति को कहती है कि जीरा बोने मत जाओ। तो जो वो अनुरोध करती है इस गाने में हमें पता चलता है। अगला देखें हमसीड़ो। हमसीड़ो जो है वह भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत है, ठीक है। उत्तरी मेवाड़ के भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत हमसीड़ो है। यह एक युगल गीत है और इसे स्त्री पुरुष जो है वो मिलकर गाते हैं। याद रखना है, कई बार एग्जाम में इस गीत के बारे में पूछा गया है कि हमसीड़ो किसका प्रसिद्ध लोकगीत है। तो मेवाड़ क्षेत्र के जो भील हैं इनका प्रसिद्ध युगल गीत है यह हमसीड़ो। नेक्स्ट देखें पीपली। पीपली रेगिस्तानी इलाके में मुख्यतः मारवाड़, बीकानेर और शेखावटी के कुछ भागों में स्त्रियों द्वारा वर्षा ऋतु में गाया जाता है। तो यहाँ पर प्रेमिका जो है वो अपने परदेसी पति को बुला रही है, तो इस गीत के माध्यम से ये हमें पता चलता है, ठीक है। तो कोई भी जो गाना होता है वो हमें क्या बता रहा है कि जो कैसी मनोदशा है, चाहे वो प्रेमी प्रेमिका की हो, प्रेमिका का अपने प्रेमी को बुलाने की हो, या फिर किसी दुल्हन का अपने घर की याद आने का हो, ठीक है, कोई संदेश जो है, जो कि एक पत्नी जो है वो अपने पति को संदेश भेज रही है उससे संबंधित हो, या फिर विवाह में बहुत ज्यादा खुशी का जब माहौल होता है तब वो गीत गाए जाते हैं, ठीक है। गीत जो है वो हमें यही बताते हैं, ठीक है। जो भी जनमानस का जो भी खुशी, उल्लास, दुख, प्रेम जो भी होता है वो इन गीत के माध्यम से बताया जाता है, क्योंकि हम पढ़ क्या रहे हैं, जन सामान्य के लोकगीत। नेक्स्ट देखिए, घूमर गीत या लूर गीत। तो घूमर गीत को ही लूर गीत कहा जाता है। मारवाड़ क्षेत्र में हम लूर गीत के नाम से इसे जानते हैं। महिलाओं द्वारा गोलाकार नृत्य करने को घूमर कहा जाता है। तो घूमर गीत भी है और घूमर नृत्य भी है। तो गीत तो हमने सुना ही है, सभी ने सुना है कि वो गीत जो है दीपिका पादुकोण का जो गीत है, कौन सा? आओ जी आओ घूमर दी खिलवाने, पधारो सा घूमर दी खिलवाने, बलम थारो घुरर घुरर घुर्रावे, आज मारो जिवड़ो घणो हिचकावे, है ना। सबने सुना है ये गाना, कोई भी नहीं है, जो बॉयज हैं उन्होंने भी सुना होगा। तो मारवाड़ में इसे क्या कहते हैं? लूर कहते हैं। यह गणगौर के अवसर पर होता है और यह घूमर तीन प्रकार का होता है। एक तो साधारण स्त्रियों द्वारा घूमर होता है, राजपूत स्त्रियों द्वारा लूर, और बालिकाओं के द्वारा जो घूमर है वह झूमरियो कहलाता है, ठीक है। तो एग्जाम के दृष्टिकोण से आपसे क्या पूछेगा? गाना नहीं पूछेगा कि कौन सा गाना है, ठीक है। क्या पूछेगा? ये पूछेगा कि जो घूमर गीत है इसे मारवाड़ में क्या कहा जाता है। तो ध्यान रखें, मारवाड़ में इसे लूर कहा जाता है। नेक्स्ट देखें, गोरबंद। गोरबंद गीत, तो गोरबंद क्या होता है? ये ऊंट के गले का आभूषण होता है और शेखावटी और मरुस्थलीय क्षेत्र का सबसे प्रसिद्ध गीत है ये गोरबंद गीत, ठीक है। तो ये गीत जो है ऊंट के गले का जो श्रृंगार है करते समय, तो ये समय जो है वो गाना जो गाते हैं उसे गोरबंद गीत कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, बिछुड़ो। हाड़ौती क्षेत्र का लोकप्रिय गीत है। हाड़ौती क्षेत्र यानी कोटा बूंदी झालावाड़, उस क्षेत्र में ये गीत जो है वो बहुत लोकप्रिय है। एक पत्नी को बिच्छू खा जाता है जो मरने वाली है, तो अपने पति से वो आग्रह करती है कि वो दूसरी शादी कर ले, ठीक है। तो ये जो गीत कहलाता है इसे बिछुड़ो गीत कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, राती जगह। राती जगह यानी कि रात जाग कर जो गीत गाए जाएं उन्हें राती जगह गीत कहा जाता है। तो कोई भी शुभ अवसर पर या कोई मनौती मानने पर रात भर जाग कर गाए जाने वाले गीत राती जगह गीत कहलाते हैं। तो रात जागरण जो कि भगवान के लिए भी रात जाग कर जो हम गीत गाए जाते हैं, उनको भी यही कहते हैं। और विवाह के अवसर पर जो घर की महिलाएँ हैं, पूरी रात जाग कर क्या करती हैं, गीत गाती हैं। तो उस अवसर पर भी जो गीत गाए जाते हैं, उसे राती जगा गीत कहा जाता है, ठीक है? रात में जग कर जो गीत गाए जाएँ। नेक्स्ट देखिए, रसिया। रसिया गीत जो है, ब्रज, भरतपुर, धौलपुर आदि क्षेत्रों में गाए जाने वाले गीत रसिया गीत कहलाते हैं। नेक्स्ट देखिए, हरजस। हमने एक गीत देखा था, हम सीड़ो गीत, ठीक है? हम यानी कि युगल गीत है जो, और भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत है। वहीं पर हरजस जो है, ये भगवान के गीत हैं। राजस्थानी महिलाओं द्वारा गाए जाने वाले व सगुण भक्ति लोकगीत जिनमें मुख्यतः भगवान राम और कृष्ण दोनों की लीलाओं का वर्णन किया जाता है, ठीक है? तो ये एक भक्ति गीत है हरजस। कहाँ पर गाया जाता है? तो यहाँ हम मथुरा साइड यदि चले जाएँ तो उससे जो टच इलाके हैं राजस्थान के, तो वहाँ पर ये गीत जो है वो आपको बहुत सुनने को मिलेंगे और लगभग जो है वो श्री कृष्ण के, राम के जो है वो आप लोगों को गाने मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए पंछीड़ा गीत। हाड़ौती और ढूंढाड़ क्षेत्र में मेलों के अवसर पर ढोलक, मंजीरे इनके साथ जो गाना गाया जाता है, तो ये जो लोकगीत कहलाते हैं ये पंछीड़ा लोकगीत कहलाते हैं। लांगुरिया, हमने कई बार जो है ये शब्द सुना भी है, जो केला देवी की आराधना में जो गीत गाए जाते हैं तो लांगुरिया गीत कहलाते हैं। तो लांगुरिया गीत भी है, लांगुरिया नृत्य भी है। नेक्स्ट देखिए घुड़ला गीत। देखिए घुड़ला गीत जो है यह मारवाड़ क्षेत्र में होली के बाद, ठीक है, ये गीत गाया जाता है। तो घुड़ला जो है नृत्य भी है, घुड़ला जो है वह गीत भी है। और कहानी क्या है वो मैंने आपको बताया था कि गणगौर की जो है पूजा करने के लिए जो है कुमारी कन्याएँ जा रही थी, तो एक जो है घुड़ला होता है, घुड़ला खां जो होता है वह उनका पीछा करता है, उनको पकड़ लेता है, ठीक है। तो वहाँ के जो शासक होते हैं वह उन कन्याओं को छुड़ाते हैं, सातल देव होते हैं, और इस घुड़ले का जो है वो सर अलग कर देते हैं। तो उसी वक्त से जो गणगौर की जो कन्याएँ होती हैं तो ये गीत जो है वो गाती हैं। और होली के बाद ही गणगौर जो है वो प्रारंभ होती है, ये हम जानते हैं, चैत्र में होती है। अगला जो गीत है वह है मूमल गीत, ठीक है। मूमल तो एक समय में जैसलमेर को मूमल ही कहा जाता था, तो मूमल क्षेत्र जो है उसमें मूमल गीत गाए जाते हैं, ठीक है। जैसलमेर में गाया जाने वाला श्रृंगारिक लोकगीत है मूमल गीत। तो इस गीत में लोद्रवा की राजकुमारी मूमल का वर्णन किया गया है।
तो ये जो राजकुमारी मूमल थी तो इनका अमरकोट के जो राजकुमार महेंद्र थे, उनके साथ प्रेम था, ठीक है? तो इसी का वर्णन जो है इस गीत में किया गया है। नेक्स्ट देखिए ढोला मारू। सिरोही का प्रसिद्ध लोकगीत है ढोला मारू। ढोला मारू की प्रेम कथा का वर्णन इसमें किया गया है। तो यहाँ पर जो ढोला था, वो नरवर का राजकुमार था, ठीक है, राजा था। और जो मारू थी तो वो बीकानेर की राजकुमारी थी। तो इनकी प्रेम कथा का वर्णन जो है इस गीत के माध्यम से पता चलता है, ठीक है, ढोला मारू गीत के माध्यम से। तो चलिए आज हमने 41 41 तक हमने जन सामान्य के लोकगीत पढ़े, ठीक है। एग्ज़ाम के लिए आप लोगों के लिए बहुत हैं ये, इसके अलावा आप लोगों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप और भी पढ़ना चाहें, क्योंकि ये टॉपिक ही ऐसा है और भी हम जानना चाहते हैं, तो लोकगीत के लिए आप लोग गूगल पर सर्च करिए राजस्थान के प्रमुख लोकगीत, है ना, और यूट्यूब पर सर्च करिए, वहाँ पर आप लोग सुनिए। सुनने से क्या होगा, आपको बिल्कुल वो चीजें बिल्कुल याद हो जाएँगी कि ये गीत तो इससे संबंधित है, इस गीत में जो है स्टोरी इस टाइप की हो रही है, इसका मतलब ये गीत जो है इससे संबंधित है। जो भी राजस्थान के स्टूडेंट नहीं है तो उनको तो ये सभी नाम अटपटे लगेंगे, ठीक है। तो उनके लिए ही मैं कह रही हूँ कि वो लोग सर्च करिए, यूट्यूब पर सर्च करिए और देखिए कि मूमल गीत इसमें क्या हो रहा है, ठीक है। वहीं पर आप लोगों को पता लग जाएगा कि वहाँ पर तो किसी की स्टोरी है, किसी की प्रेम कथा जो है वह बताई जा रही है, ठीक है। कहाँ का है तो वहाँ के जो कल्चर है, वहाँ का जो वेशभूषा है, उससे भी पता लग जाएगा। तो जैसलमेर साइड का होगा तो वहाँ पर आपको रेगिस्तानी इलाका जो है वो दिखाया जाएगा, ठीक है। तो कुछ चीजें जो है वो देखकर जो है वो झट से हमें पता चल जाती है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर हम व्यावसायिक गीतों की बात करेंगे। Thank you.